यस, फाइनली हमने कर दिखाया। तो आप सभी ने हमें पूछा था कि एक सिंगल फोटो की मदद से 3D model किस तरीके से बनाया जाता है, और हमने 2 वीक से इसके ऊपर स्टडी किया और रिजल्ट आपके सामने है। अब अगर आप भी एक सिंगल फोटो की मदद से 3D model बनाना चाहते हो तो उसके लिए आपको कैरेक्टर क्रिएटर 3 इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना होगा, और इस सॉफ्टवेयर का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में ऐड किया है। और इसी सॉफ्टवेयर के साथ आपको हेडशॉट प्लगइन को भी इंस्टॉल करना होगा, जिसकी मदद से हम यहाँ पे एक सिंगल फोटो को डायरेक्टली 3D model में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब चलिए दोस्तों, तो यहाँ पे मैंने सॉफ्टवेयर को ओपन कर दिया है और सॉफ्टवेयर ओपन होते ही हमारे सामने कुछ टकली महिला कुछ इस तरीके से खड़े होते हुए हमें नजर आएगी। हमें इसे कुछ भी नहीं करना है, हमें डायरेक्टली यहाँ पे मेन मेन्यू में जाना है। तो अब मैं यहाँ पे मेन मेन्यू में हमारे इस प्लगइन टूल बार्स में जाके इस हेडशॉट के टूल बार को ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं इस हेडशॉट को सेलेक्ट करता हूँ और इसे ओपन करते ही हमारे सामने हेडशॉट प्लगइन का एक नया टूल बार ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं हमारे कुछ सेटिंग्स को चेंज कर लेता हूँ। सबसे पहले हमें इसे ऑटो मोड में डालना है, तो यहाँ पे मैंने इसे डाल दिया ऑटो मोड में, क्योंकि हमें इसे ऑपरेट करना नहीं आता है। तो आप दोस्तों यहाँ पे हमें उस इमेज को ऐड करना है जिस इमेज का हमें 3D model create करना है। तो यहाँ पे मैं हमारे दोस्त का यहाँ पे फोटो ऐड कर रहा हूँ जिसका नाम है केतन। तो यहाँ पे मैं उसके इमेज को सिलेक्ट कर चुका हूँ और इसे ओपन कर देता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पे हमारा इमेज अपलोड हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे बॉडी टाइप में हमें सेलेक्ट करना है हमारा जो फेस है वो किस टाइप से मैच होता है। तो सबसे पहला दोस्तों यहाँ पे बॉडी टाइप में आप देख सकते हो मेल, फीमेल, बेबी। तो यहाँ पे मैं मेल ऑप्शन को सिलेक्ट करता हूँ और स्किन टाइप को मैं यहाँ पे क्लीन और रफ को सिलेक्ट कर रहा हूँ। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे और एक ऑप्शन है select if subject is a baby. तो ये हमारा दोस्त कोई बच्चा नहीं है, तो हम इस ऑप्शन को छोड़ देते हैं और यहाँ पे इसे जनरेट करते हैं। तो अब जनरेट करते ही दोस्तों हमारा ये 3D model create होने के लिए कुछ समय लगेगा और यहाँ पे मैं आपको डबल टैप करके स्किप करने का चांस नहीं देने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पे मैं खुद ही इस वीडियो को स्किप करने वाला हूँ। अगर आपको उतना ही डबल टैप करना है तो आप हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अब चलिए दोस्तों, तो यहाँ पे हमारा कैरेक्टर जनरेट हो चुका है। अब दोस्तों इस कैरेक्टर में हमें थोड़े छोटे मोटे चेंजेस को चेंज करना होगा, वो भी मैन्युअली। तो किस तरीके से चेंज करना है मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों हमें हमारा जो ये कैरेक्टर है वो हमारे फोटो के साथ 75% तक मैच हो चुका है। हमें ज्यादा भी चेंजेस करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों हम हमारा जो इमेज है वो सेम हमारा जो कैरेक्टर का पोजीशन है एज it is यहाँ पे मैच करेंगे, ताकि हमें उसके डिफरेंस को यहाँ पे नोटिस कर सके। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं शेप एडजस्टमेंट में ये जो एक्टिव स्कल्प्ट मॉर्फ है इसे मैं ऑन कर देता हूँ। और इसे ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे हमें फेस मॉडिफिकेशन के थोड़े ऑप्शंस दिखाई देंगे। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे इसके जो गाल है उस गाल को थोड़ा अंदर के साइड करना होगा। तो यहाँ पे मैं उसके गाल को मॉडिफाई कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, हमें माउस को थोड़ा इसे राइट क्लिक को होल्ड करके इसके इस शेप को अंदर थोड़ा सा पुश करना है। तो यहाँ पे आप दोस्तों हमारा इसका जो नेक है वो नेक बहुत ही बाहर के साइड पे आ चुका है, तो मैं उसे भी मॉडिफाई करता हूँ। तो अब दोस्तों इसे भी मैं थोड़ा अंदर ढकेल देता हूँ, थोड़ा सा पुश करता हूँ ताकि वो हमारे इमेज से एज it is match हो पाए। तो यहाँ पे हमने इसे भी थोड़ा बहुत मॉडिफाई कर दिया है। अब हमें क्या करना है यहाँ पे, तो यहाँ पे अब मैं और कुछ चेंजेस है उसे चेंज कर लेता हूँ। तो आप उसका नोज, ईयर्स सब कुछ यहाँ पे मॉडिफाई कर सकते हो, आपको यहाँ पे ऑप्शंस दिखाई देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे इसका जो कान है वो बाहर की तरफ है और यहाँ पे हमारे कैरेक्टर का जो कान है वो अंदर की तरफ है। तो उसके लिए सबसे पहले हमें मॉडिफाई टूल में यहाँ पे इस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है और यहाँ पे दोस्तों आप बहुत सारे बॉडी मॉडिफिकेशन के ऑप्शन दिखाई देते हैं। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले यहाँ पे इसके ईयर्स के ऑप्शन को सेलेक्ट करता हूँ। तो यहाँ पे इसका जो ईयर का लेंथ है उसे मैं यहाँ पे थोड़ा आउटसाइड पुश करने वाला हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, जैसे जैसे हम इसे मॉडिफाई करते हैं तो उसी तरीके से हमारा कैरेक्टर यहाँ पे अपडेट हो रहा है। तो अब मैं यहाँ पे इसके इस ईयर एंगल आउट को बढ़ा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों इसका जो कान है वो बाहर की तरफ आने लगा है। अब लेफ्ट साइड का हो गया ईयर एंगल आउट यल मतलब लेफ्ट साइड का। अब इसे मैं 20 सेट कर देता हूँ। और उसी के बाद दोस्तों यहाँ पे अब हमें राइट साइड का जो कान है उसे भी यहाँ पे आउटसाइड कर लेना है। तो चलिए, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे राइट साइड के ear angle out right side का यहाँ पे एंगल बढ़ा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, तो मैंने इस कान का जो सेटिंग है राइट साइड वाले का, तो उसे मैं यहाँ पे 76 तक सेट कर देता हूँ। अब ईयर का हाइट, इसका जो हाइट है उसे भी यहाँ पे हम मॉडिफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे ईयर हाइट राइट साइड जो आपको यहाँ पे दिख रहा है मैं उसे मॉडिफाई कर रहा हूँ, तो हमारा कैरेक्टर भी यहाँ पे अपडेट हो रहा है। तो इस तरीके से मैंने इस ईयर एंगल राइट साइड की थोड़ा एडजस्टमेंट कर दिया है। अब यहाँ पे थोड़ा कैरेक्टर को रोटेट करके चेक कर लेते हैं। यस, तो मुझे लगता है कि यहाँ पे हमारा कैरेक्टर थोड़ा बहुत उसका जो कान है वो मैच हो चुका है। अब नेक्स्ट दोस्तों बारी है इसके, मुझे लगता है अब हमारा कैरेक्टर 90% तक पूरा मैच हो चुका है। अब यहाँ पे और एक बार हमारे इस कैरेक्टर को थोड़ा रोटेट करके मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो कैरेक्टर है वो एज it is हमारे इमेज के साथ मैच कर रहा है।
और दोस्तों आप इस कैरेक्टर को कुछ बुलवा भी सकते हो, इसका लिपसिंग चेंज कर सकते हो, इसके आईज के मोशन को चेंज कर सकते हो। इन सारे सेटिंग्स को आपको यहाँ पे मॉडिफाइड टूल बार में दिख जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा कैरेक्टर जनरेट हो चुका है। तो फाइनली यहाँ पे हमारा कैरेक्टर क्रिएट हो चुका है। लेकिन दोस्तों हमने इसे एक्सपोर्ट करने की बहुत कोशिश की है क्योंकि हमें इस फाइल को as it is 3D print करके चेक करना था कि हमारा ये जो 3D model है वो हमारे इमेज के साथ एज it is match कर पाता है या नहीं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे हमने बहुत सारे ऑप्शंस को वहां पे ढूंढ के ट्राई किया, लेकिन दोस्तों यहाँ पे उस तरीके का कोई भी स्पेसिफिक ऑप्शन नहीं है। और यहाँ पे हमें इस कैरेक्टर को कपड़े डालने के लिए भी कुछ एक्स्ट्रा कॉस्ट ऐड करना होगा, तो ये सब कुछ हम नहीं कर सकते, हमें बिल्कुल पूरा फ्री सॉफ्टवेयर चाहिए। तो दोस्तों हमें और थोड़ा रिसर्च करना होगा इसी सॉफ्टवेयर के ऊपर और इस 3D model को क्रिएट करने के बारे में। और आपको इस मॉडल के बारे में क्या लगता है, और अगर आप इस मॉडल और इस सॉफ्टवेयर की मदद से 3D print कर सकते हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके शेयर जरूर कर सकते हो। तो ऐसे ही और अमेजिंग मजेदार 3D printing के रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल पे बने रहेगा। और हम अगले वीडियो में डजॉल्ट सिस्टम के साथ कोलैबोरेट करके एक बहुत ही मजेदार वीडियोस आपके सामने लाने वाले हैं, तो उसे देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।